पॉजिटिविटी भी क्या है? माइंडसेट है, जैसे मैंने बताया। उसमें चाहे हेल्थ हो, हेल्थ का भी माइंडसेट है। अगर हम सोचे कि मेरा हेल्थ एकदम अच्छा रहना ही रहना है, रहेगा रहेगा। हम उसकी तैयारी करेंगे, सब करेंगे, माइंडसेट है। थकान माइंडसेट है। कुछ लोग थोड़ा काम करके बोलते हैं, यार मैं थक गया। कुछ लोग 24 घंटे करो, नहीं होता, थकता नहीं है। खाली माइंडसेट है। हम अपने माइंड को कैसा सिग्नल देते हैं, बॉडी वैसा सपोर्ट करता है। आज भगवान की दया से 16-16 घंटा काम कर रहे हैं, 10-10 12 साल से, कुछ नहीं होता, थकने का काम ही नहीं है। अपना माइंडसेट है, हम अपना प्रोग्रामिंग कैसे करते हैं वैसे डिपेंड है। खुशी, खुशी भी माइंडसेट है। कितना किस चीज पे कैसे खुश होना। आज मुझे ये मिला उसके लिए मैं खुश हूं या जो नहीं मिला इतना सा उसके लिए दुख हूं। समझ रहे? हंड्रेड परसेंट सबको सब तो नहीं मिलता है। जो मिला उस चीज को अगर हम खुश हो रहे नहीं हो रहे, वो इंपॉर्टेंट है। अपना माइंडसेट है वो। नहीं तो वो जो नहीं मिला इतना सा उसके लिए दुखी रहेगा आदमी। अरे ऐसे ऐसे लोग रहते हैं कि मैं घर पे गया, चाय नहीं पूछे मेरे को बराबर, बाजू वाले को चाय में इतना ज्यादा दे दिया, मेरे को कम आ गया, उसने उसको वो शरबत दिया मुझे, मतलब कहाँ कहाँ दुख होने का रीजन। मेरे सास ने ऐसे बोल दिया, मेरे ननद ने ऐसा बोल दिया, बोल दिया तो बोल दिया होगा। हमको इंपॉर्टेंट है कि हम कैसे उसको एक्सेप्ट करें। हम उन्होंने बोला उसके लिए हम अपने आप को दुखी कर रहे हैं। गलती किसकी है? अगर किसी ने कुछ बोला तो गलती किसकी है? उनकी है ना, गलती तो उनकी है, तो उनका कर्म है, छोड़ देना। उन्होंने बोला तो उनका कर्म है, छोड़ देना। लेकिन उन्होंने बोला बोल के उसका पनिशमेंट अपने आप को दे रहे हैं, मतलब कहां तक सोच है हमारा। तो खुशी का हर सिचुएशन में, हर सिचुएशन में, हर कंडीशन में हम खुश रह सकते हैं। खाली माइंडसेट है हमारा। हर सिचुएशन में, हर कंडीशन में भी खुश रह सकते हैं। हमको वैसा अपना माइंडसेट बनाना पड़ेगा, एक दिन में नहीं आएगा। ट्रेन करते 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 अपने आप को ट्रेन करना पड़ेगा, हर सिचुएशन में खुश रहेंगे। वैसे ही संतृप्ति, वो भी माइंडसेट है। क्या करेंगे तो संतृप्ति आएगा। हाँ, हमको प्रयत्न पूरा करना चाहिए कि ऊपर तक मिले, हमको उसमें कोशिश में कहीं पीछे नहीं हटना चाहिए, लेकिन जो मिला उसको एंजॉय करना चाहिए, वो बहुत इंपॉर्टेंट है। जो मिला उसको एंजॉय करना चाहिए। आज जो भी हमको मिला है, जो भी हमको मिला है आज, चाहे कुछ भी हो, चाहे हमारा शरीर हो, चाहे हमारा एजुकेशन हो, हमारा माँ बाप हो, परिवार हो, बच्चे हो, सास ससुर हो, बिजनेस हो, जॉब हो, जो भी, हर चीज के पीछे कौन रीजन है? हर चीज के पीछे कौन रीजन है? किसके लिए है?
हमारे खुद के कर्म है। इस जन्म में, पिछले जन्म में हमने जो किया उसके हिसाब से हमको मिला है, और कोई नहीं हो सकता है। हमारी जिंदगी में इंटरफेयर करने का किसी को हक नहीं है, कोई कर भी नहीं सकता है। तो जब हमारा ही कर्म है, हमारे हिसाब से हमको मिला, तो दुखी क्यों होने का? आगे कैसे करना उसको सोचना कि आगे मैं कैसे अच्छा बनाऊं अपना जिंदगी, मेरे जिंदगी को कैसे मैं सक्सेस करूं, उसी पे हमको फोकस करना चाहिए। तो सेटिस्फैक्शन जो भी हंड्रेड परसेंट होना ही चाहिए, समझे ना। हो सकता है इतना आज इतने लोग आए, जो अरेंजमेंट हुआ कुछ तो कुछ कम ज्यादा हुआ होगा, समझे ना। सब अच्छा ही करना चाहते हैं, लेकिन अरेंजमेंट में कुछ कम ज्यादा हुआ होगा, उसको हम कैसे लेंगे वो इंपॉर्टेंट। अरे ऐसा कैसा हमको ये कर दिए, ये नहीं हुआ बोल के दुखी होंगे, या इतना सब जो मिला है, इतना अरेंजमेंट हुआ, इतना अच्छा खाना पीना मिला, उसके लिए खुश होंगे। तो अपने ऊपर डिपेंड है, संतृप्ति अपने ऊपर डिपेंड है, खाली माइंडसेट का खेल है और कुछ नहीं है। लास्ट पॉइंट, रिटायरमेंट। रिटायरमेंट भी जस्ट माइंडसेट है, खाली माइंडसेट है रिटायरमेंट। हमारे हिंदुस्तान में ही है, देखने को मिलता है कि साठ सत्तर हुआ साल का हो गया, बच्चा हो गया, पोता पोती हो गया, अब तो हो गया मेरा सब हो गया, हो गया, आदमी माइंडसेट बना लेता है रिटायरमेंट का। और जिस दिन आदमी रिटायरमेंट का माइंडसेट बना लेता है, उस दिन से उसको प्रॉब्लम चालू हो जाते हैं हेल्थ के। क्योंकि कुदरत क्या बोलता है, आप इस धरती का अन्न खा रहे हो और रिटर्न में कुछ नहीं कर रहे हो, तो आपको फिर प्रॉब्लम्स होने, आपको खत्म होना चाहिए जल्दी से जल्दी। तो शरीर में प्रॉब्लम्स होना चालू हो जाते हैं। इसलिए कभी भी माइंडसेट से रिटायर नहीं होना चाहिए। चाहे आप पैसे कमाने के लिए काम करो नहीं करो, कुछ भी काम कर सकते हैं, कुछ भी काम करो, आप समाज सेवा करो, जहां मन लगता है करो, कुछ भी करो, लेकिन एंगेज रहना बहुत जरूरी है। अगर आप बिजी नहीं है तो फिर खाली नेगेटिविटी आती है माइंड में, हेल्थ के प्रॉब्लम्स आते हैं, सब होता है। आज हम फॉरेन में देखो अस्सी साल के एज में नया नया व्यापार चालू करते हैं, नया नया बिजनेस एम्पायर खड़ा करते हैं। जब तक हम जिंदा है आखिरी क्षण तक काम करना चाहिए, ये माइंडसेट होना चाहिए हमारा। पहले से डिसाइड होना चाहिए कि जब तक मैं आखिरी अनाज खा रहा हूं इस धरती का, मुझे काम करना चाहिए। ये माइंडसेट रहेगा तो आदमी बीमार भी नहीं होगा, प्रॉब्लम भी नहीं आएगा, लास्ट तक अच्छा चलेगा। तो ये माइंडसेट का खेल है सब चीज।